हट्टा थाना क्षेत्र के अंतर्गत लिंगा से हट्टा रोड पर स्थित ग्राम पंचायत परसवाड़ा के पास टवेरा पलटने से तीन महिलाएं सहित दस लोग घायल हो गए। दस मार्च की रात करीब साढ़े आठ बजे यह सड़क दुर्घटना उस समय हुई जब टवेरा में करीब एक दर्जन लोग लालबर्रा से शांतिनगर से सगाई कार्यक्रम में शामिल होने के लिए बाद अपने घर मड़कापार किरनापुर जा रहे थे। सभी घायलों का जिला अस्पताल में भर्ती किया गया है। वहीं अत्यधिक चोट लगने से एक घायल को गोंदिया रेफर किया गया है।
प्राप्त जानकारी के अनुसार दस मार्च को किरनापुर थाना क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले ग्राम मड़कापार निवासी भरतलाल चंदेल के बेटे ज्ञानी चंदेल की सगाई लालबर्रा में थी। सगाई में शामिल होने के लिए ज्ञानी चंदेल के रिश्तेदार और गांव के लोग ग्राम मड़कापार से एक टवेरा से लालबर्रा के शांतिनगर गए थे। टवेरा के अलावा अन्य वाहन से भी लोग लालबर्रा पहुंचे थे। लालबर्रा शांतिनगर में सगाई का कार्यक्रम शामिल होने पर खाना खाने के बाद एक दर्जन लोग, जिनमें तीन महिलाएं, टवेरा में लालबर्रा से मड़कापार जाने के लिए निकले थे। रात्रि साढ़े आठ बजे करीब जब यह टवेरा बालाघाट से हट्टा की ओर जा रही थी, तभी लिंगा के आगे तेज रफ्तार यह टवेरा सामने से आ रहे एक वाहन को साइड देते समय अनियंत्रित होकर रोड किनारे पलटते चले गए। टवेरा के अंदर बैठे लोगों की चीख पुकार सुनकर आने जाने वाले लोगों के अलावा परसवाड़ा के लोग भी दौड़े और अंदर फंसे लोगों को बाहर निकाला गया। सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची एक सौ आठ एम्बुलेंस से भी सभी घायलों को जिला अस्पताल लाकर भर्ती किया गया, जिनमें अत्यधिक चोट लगने से घायल जयचंद पिता बाबूलाल भागवत साठ वर्ष ग्राम मड़कापार निवासी को जिला अस्पताल से प्राथमिक उपचार के बाद गोंदिया रेफर कर दिया गया। अन्य घायलों में दुर्गाबाई पति जवाहरलाल अजीत साठ वर्ष, छोटी बाई पति रंजीत अजीत पैंतालीस वर्ष, देवला पति चैनलाल बनवाले पैंसठ वर्ष, गणेश पिता बालचंद बागवार बावन वर्ष, मनोज पिता जवाहरलाल अजीत तिरालीस वर्ष, रूपलाल पिता अजबलाल ब्रह्मे सत्तर वर्ष, चुनीलाल पिता केवलराव चौधरी तिरासी वर्ष, विनोद पिता चैनलाल बनवाले सैतालीस वर्ष, सभी निवासी मड़कापार। पुलिस थाना किरनापुर व गणपत पिता धेड़ू अजित बासठ वर्ष ग्राम गुनई थाना हट्टा निवासी का इलाज जिला अस्पताल बालाघाट में किया जा रहा है।
ये मैं तो एक्चुअली में नहीं था इन लोगों के साथ।
हाँ, तो भी मालूम होगा ना।
हाँ, मुझे मालूम हुआ करीब करीब साढ़े आठ बजे की बात है और इन लोग सगाई करके रिटर्न वापस आ रहे थे घर, ये लाल बर्रा से।
कहाँ से? अच्छा।
उसके बाद फिर मैं इस पार्ट में तो नहीं था, मुझे बाद में पता चला और अभी सुबह आया हूँ मैं।
हाँ।
और
कैसे क्या क्या घटना हुई बोल रहे हैं?
घटना यानी जो मार्शल यानी है वो पलट गई, तीन चार पलटी ली।
कहाँ पे?
कौन गांव था ये भैया? हट्टा परसवाड़ा के पास।